अगर पहली दो लेयर्स में कैविटी हो, आपके दांत में कीड़ा लग जाए, तो वो वहाँ पे हम Dental फिलिंग करके उसे ख़त्म कर सकते हैं कैविटी को। कुछ अरसे के लिए अगर हम गुजारना चाह रहे हैं कि हम उसके बाद परमानेंट फिलिंग में चले जाएंगे तो हम टेम्प्रेरी फिलिंग कर सकते हैं। Class two, class three, class four, class five और क्लास सिक्स कैविटीज़ आ जाती हैं। अस्सलाम वालेकुम, this is doctor Ali Khan, dental surgeon, और आज हम फिर आपके सामने आए हैं एक नए टॉपिक के साथ। आज हम बात करने जा रहे हैं Dental fillings के बाद बारे में। Dental fillings क्या होती हैं, क्यों होती हैं, किधर करते हैं और किस तरह की fillings हम यूज़ कर सकते हैं। तो सबसे पहले अगर हम दांत के स्ट्रक्चर की तरफ आ जाएं तो दांत के अंदर जिस तरह आपको पता है कि दांत की लेयर्स होती हैं डिफरेंट। सबसे ऊपर वाली लेयर होती है, सेकंड लेयर होती है डेंटीन, और फिर पल्प होती है। अगर पहली दो लेयर्स में कैविटी हो, आपके दांत में कीड़ा लग जाए, तो वो वहाँ पे हम Dental फिलिंग करके उसे ख़त्म कर सकते हैं कैविटी को और मज़ीद इन्फेक्शन की तरफ जाने से रोक सकते हैं। तो अब कैविटीज़ के लिए डिफरेंट टाइप की कैविटीज़ आ जाती हैं हमारे पास, उनके लिए हमारे पास डिफरेंट फिलिंग मटेरियल्स आ जाते हैं, टेम्प्रेरी fillings आ जाती हैं, परमानेंट fillings आ जाती हैं। तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं कि किस किस तरह की कैविटीज़ हो सकती हैं। सबसे पहले अगर दांत के दरमियान में कैविटी हो तो उसे हम क्लास वन कैविटी कहते हैं, किसी दांत की वॉल को इन्वॉल्व ना करे तो उसकी फिलिंग होती है। इसी तरह class two, class three, class four, class five और क्लास सिक्स कैविटीज़ आ जाती हैं। इनकी फिलिंग के लिए हमारे पास डिफरेंट मटेरियल आ जाते हैं, टेम्प्रेरी मटेरियल आ जाते हैं, परमानेंट आ जाते हैं। टेम्प्रेरी के अंदर हम सबसे पहले बात कर लेते हैं तो हमारे पास जिंक ऑक्साइड यूजिनॉल आ जाएगा, उसके बाद हमारे पास जिंक फॉस्फेट आ जाएगा, फिर हमारे पास कैल्शियम हाइड्रोक्साइड भी हम यूज़ कर सकते हैं, और रूट कैनाल के दरमियान में हम डिफरेंट स्टेप्स के दरमियान में हम केविट यूज़ करते हैं एज टेम्प्रेरी फिलिंग, और जीआईसी फिलिंग जो कि कई जगह पे एज परमानेंट फिलिंग भी यूज़ हो रही होती है, लेकिन वो टेम्प्रेरी फिलिंग होती है, वो भी हम यूज़ कर सकते हैं। अब अगर हम बात करें इनके फ़ायदे नुकसान की, तो टेम्प्रेरी fillings जो हैं इनका फ़ायदा ये होता है कि आपको पेन, टेम्प्रेरी पेन रिलीफ के लिए या रूट कैनाल के दरमियान में विजिट्स के लिए हम टेम्प्रेरी fillings कर सकते हैं, या कुछ अरसे के लिए अगर हम गुजारना चाह रहे हैं कि हम उसके बाद परमानेंट फिलिंग में चले जाएंगे तो हम टेम्प्रेरी फिलिंग कर सकते हैं। तो इनका फ़ायदा यही है कि ये टेम्प्रेरी है, नुकसान ये है कि ये इन the longer run ख़त्म हो जाती हैं, निकल जाती हैं। अब परमानेंट फिलिंग की तरफ आ जाएंगे हम। परमानेंट फिलिंग डिफरेंट टाइप्स की आ जाती हैं। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं कंपोजिट फिलिंग।
जो कि जिसे हम आम ज़ुबान में लेज़र फिलिंग कहते हैं। उसमें ये होता है कि वो लेज़र से उसे क्योर करते हैं और सबसे बड़ा फ़ायदा कंपोजिट फिलिंग का हमें ये है कि वो एस्थेटिक जोन में हम यूज़ कर सकते हैं। दांतों के जो सामने के एरियाज़ होते हैं जो कि नज़र आते हैं, क्योंकि कंपोजिट फिलिंग का शेड जो है वो दांतों से बहुत ज़्यादा क्लोज होता है। इसमें डिफरेंट शेड्स भी आते हैं, तो आप अपने दांत के नेचुरल कलर के साथ मैच करके ये फिलिंग कर सकते हैं। और दूसरा इसका सबसे बड़ा फ़ायदा ये है कि इसमें हमें मिनिमल इन्वेजिव प्रोसीजर होता है, हमें दांत को कम से कम कट करना पड़ता है, सिर्फ जहाँ पे कैविटी हो उस पार्ट को हम रिमूव करते हैं और उसके बाद हम यहाँ पे फिलिंग कर देते हैं। तो ये इसके फ़ायदे हैं। कुछ नुकसान है इसके कि इसकी श्रिंकेज होती है, इसे हमें थोड़ा थोड़ा करके फिल करना पड़ता है, बल्क में हम फिल नहीं कर सकते, वरना जब इसकी सेटिंग रिएक्शन में श्रिंकेज होती है तो वहाँ पे सेकेंडरी कैविटीज़ जो कि मतलब हम दोबारा से कीड़ा लगना कह सकते हैं वो हो सकता है। और बाकी इसके फ़ायदे ज़्यादा हैं। उसके बाद हम आ जाते हैं अमलगम फिलिंग की तरफ। अमलगम फिलिंग काफ़ी दुनिया में ऑब्सोलीट हो गई हुई है, लेकिन अभी भी काफ़ी लोग प्रेफर करते हैं जिन्होंने पहले आ, करवाई हुई हैं, क्योंकि इसका सबसे बड़ा फ़ायदा ये है कि इसकी स्ट्रेंथ बहुत ज़्यादा है और ये काफ़ी ज़्यादा अरसे तक चलती है। लेकिन इसका नुकसान जिसकी वजह से ये ऑब्सोलीट हुई है कि एक तो इसके अंदर मरकरी होता है जो कि आपकी बॉडी के लिए नुकसानदेह हो सकता है। दूसरा इसका सबसे बड़ा नुकसान ये है कि इसके अंदर हमें प्रॉपर कैविटी की प्रिपरेशन करनी पड़ती है, क्योंकि ये केमिकली बॉन्ड नहीं कर रहा होता, ना ही माइक्रो मैकेनिकली कर रहा होता है, इसे हम मैकेनिकल रिटेंशन दे रहे होते हैं। कैविटी की शेप इस तरह बनाते हैं कि वो अंदर जाके फंस जाए। लेकिन इसका नुकसान भी हमें ये मिलता है कि हमें ज़्यादा स्ट्रक्चर दांत का रिमूव करना पड़ता है और इसमें एक और इशू आ जाता है कि जैसे आपको मुंह के अंदर जो आपका थूक है उसके साथ मिलके मेटल के साथ आपको करंट लगने वाली एक वो फील वो भी फील हो सकती है। तो फ़ायदे भी हैं इसके, नुकसान भी हैं। अब हम आ जाते हैं तीसरी टाइप की फिलिंग के बारे में बात कर लेते हैं जो कि अमलगमर है, जिसके अंदर हम जीआईसी टाइप मटेरियल और अमलगम जो कि मेटल है उन्हें दोनों को मिक्स करके फिलिंग करते हैं, तो इसका भी काफ़ी अच्छा हमें रिजल्ट मिल सकता है। ये था आज का हमारा टॉपिक। हमने डिफरेंट टाइप की फिलिंग के बारे में डिस्कस किया और इन फिलिंग से बचने के लिए या कैविटी से बचने के लिए तो ऑब्वियसली सबसे बेहतर है कि आप दिन में दो दफ़ा ब्रश करें, दांतों में कुछ फंसने ना दें, हफ्ते में दो से तीन दफ़ा फ्लॉस करें, या दांतों में कुछ फंसे तो हम फ्लॉस यूज़ कर सकते हैं, हम ब्रशिंग अपनी अच्छी कर सकते हैं, ओरल हाइजीन मेंटेन कर सकते हैं, जिससे हम इन चीज़ों से बच सकते हैं। अगर आपने कुछ और पूछना हो या कोई और आपकी क्यूरीज हो तो आप tibbi के प्लेटफॉर्म से हमसे राब्ता भी कर सकते हैं। Thank you very much.